लिए आलू को उबाल लेंगे अच्छी तरद से मेस्क करने के पाद आप चाहिए तो उसमें कलर एड कर सकते हैं जैसे टिक आप की खीली खीली दिखेंगे आप इसमें डालें पद्रम और हरी मीरच का टेस्ट अब आप इसमें लाल मीरच और टेस्ट के एकॉर्डिंग नमग डाल देंगे डालने के बाद आप चाहें तो इसमें गरम असाला भी एट कर सकते हैं का कटिंग करावा धन्या डाल देंगे इसे टिक्या बहुत स्वाधिश्ट और सुन्दर भी दिखेगी अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद आप चोटी या बड़ी जी से आपको टिक्या चाहिए बॉल बना लेंगे बॉल बनाते समय अगर आप हथेलिक में तेल लगा कर बनाएंगे तो बॉल और भी अच्छी तरीके से बनेगी यह हमारी सारी टिक्या हम रेडी कर लेंगे अब इसके मसाले के लिए हम क्या करेंगे पेन लेंगे उसमें ओईल लेंगे ओईल में धनिया जीरा देज पत्ता का छोख लगाएंगे छोख लगाने के बाद आप इसमें हरी मिर्ज और अद्रक का पेस्ट डालें इनके इसको फ्राई करने के बाद इसमें डाल देंगे ग्राइंड कियावा टॉमाटर का पेस्ट अब अच्छे से मिला देंगे मिलाने के बाद इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे फिर आप इसमें हल्दी डालें लाल मिरेच डालें मिला दीजी अब आप नमक भी डाल दीजी इसके टेस्ट के कोडिंग नमक डालने के बाद इसको फिर पका लीजी पांच मिनुट छोड़ दीजी इसको जब यह अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो यह और रिलीज कर देगा और मैंने छोले जो पहले से उबाल के रखे हैं छोले और चने मिक्स करके वो इसमें डाल देंगे ग्रेवी में फिर यह अपने छोले रेडी हो जाएंगे अब टिक्या को फ्राई करेंगे इसके लिए पेन लेंगे पेन पर आप चाहें तो ओयल डाल सकते हैं यह बटर जो भी आप चाहें फिर इन पर जो बोल बनाई हो रखेंगे इनको फ्राई करेंगे अच्छी से फ्राई करेंगे और दोनों साइट से फ्राई करेंगे आप चाहें तो एक साथ सारी फ्राई करके रख सकते हैं या आप जैसे जैसे खाए गर्म गर्म रिसे फ्राई कर लें